जहें दोस्तों, आज निशु क्लास से छुख भड़ते लिखित परिच्छा के बिवित के पाठकरम में एक और अगला ध्या लेकर आया हैं। जहां पर आप इस सीजन को पढ़तने के साथ साथ इसे नोट डाउन करेंगे तो आपका परिच्छा में खुब बहुब प्रश्नियासे बनेगे यह यह टॉपिक हम लोग पढ़ रहे हैं यहां से प्राय हैं चार से पांच प्रश्न आपके परिच्छा में आएंगे तो देखेंगे आपके पास एक बिवित की एक जीएस की एक साइंस की बहतर नोट्स होगी जो आपको सलेक्षन के और नजदीक लेकर चलेगी पहला प्रश्नाव के डिश्पले पर दिख रहा है फॉसिल इधन के जलने शे क्या उत्पन होता है जो लोग इस वीडियो को से मिर्दा प्रदूर्शन नहीं होगा जल प्रदूर्शन नहीं होगा वाईू प्रदूर्शन होगा यह अपको एक दम आसान प्रस्ट यहाँ प्रशन में जीशन के बिकल्ब्शु right S प्रश्ण का उत्तर सी दिया है उन सभी के जबाब शही है और हम एक एक करकर आगे बरते हैं ठीक है अधिर प्रश्ण की तरफ चलते हैं चाहत आप इस प्रश्ण की स्कीन सोड अपने पास वर अच्छित रह सकते हैं अगला प्रश्ण है ग्रीन हाउस प्रभाव प्रितिवी करनी है ऐसे प्रश्ण का जबाब आपको जरूर देना होगा खास कर सुच्छ वर्ति के लिए राम बाढ़ है ग्रीन हाउस प्रभाव प्रितिवी के वायुमंडल का गर्म होना क्या कारण है दिखिए ध्यान दीजेगा यक्स किरणे और वाई किरणे नहीं होती परावेग इसमें और वायुमंडल का गर्म होने लगता है उन सभी के जवाब शाय है चलिए अगर आप लोग को प्रश्ण पढ़ने में लगाने मजा रहा हो तो पहला काम वीडियो को लाइब करके सभी साथी में तो को शेयर करिएगा अपनी जिम्मेदारी मानिएगा जैसे मैं अपनी जिम्मेदारी मान कर आपकी बीच समय से लाइब आता हूँ सारे काम छोड़कर वैसे आपकी यतिनी जिम्मेदारी है एक सिच्छक बनने के नाते मैं आपसे निवेदन कर रहा हूँ आपसे भी सिच्छक सिच्छक आओ जो लोग उस वीडियो को लाइब देख रहे हैं अगला प्रशन है भारत के किस नगर को भारत की सिलकान वैली कहा जाता है आपके लिए देशित में राश्चित में हैं क्योंकि आप यहां से पढ़कर देश की वह न्यू मजबोत करेंगे जहां से नोनिहाल मचे बाहर आते है भारत की जो शिलकान वैली है एकदम राइट एंस और आप लोगों ने बताया है वो आपकी बंगलूरू है जी हां बंगलूरू इस प्रशन का सही जवाब है जिन साथ यून इसका उत्तर बंगलूरू दिया है उन सभी का जवाब पूरी तरह से सही है जब की भारत की सूचना भारत की सूचना करनाटक राज़ की राज़धानी है याद रखेगा भारत की करनाटक राज़धानी क्या है बंगलूरू है इसे भारत की सूचना प्रादोगी की राज़धानी भी कहते है साप्टेवेर, कम्प्यूटर समंधित, अनिक परिश्थान कमपनिया इस बंगलूरू में इसलिए भारत की शिलकान वैली के नाम से जाना जाता है बहुत बहुत धन्यवाद संदीब जी और आपने सपोर्ट किया उसके लिए आपको सही धन्यवाद हम देना चाहेंगे अगला प्रशन है परल सिटी किशे कहते हैं जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं या जो वीडियो को बाद में देख रहे हैं आप अपना जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दीजेगा परल सीटी किशे कहते हैं सभी साथी फटाफट कमेंट करें और जवाब दें कि परल सीटी किशे कहते हैं सभी साथी फटाफट कमेंट करें परल सीटी किशे कहते हैं सभी साथी फटाफट कमेंट करें परल सीटी किशे कहा जाता है दिखिए पलिसिटी की बात करे जहां पर हीरा मोती का ब्यापार होता है इसलिए इस प्रशन का अगर आप शही उत्तर देना चाहेंगे तो हैदराबाद इसका राइट एलसर होगा जी हाँ हैदराबाद होगा एकदम राइट आप लोगों ने बताया है शही जवाब आप लोगों ने दिया है हैदराबाद ठीक हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रशन की तरफ जी हाँ बीवित की महाबरा स्रीज माप शवी का श्वागत है इटो के निर्मान के लिए कौन स मिट्टी का प्रयोग के जाता है एकदम आसान सा प्रशन है यूनिक प्रशन है जो प्रह परिक्ष्छा में पूछा जाता है मैं उमीद करता हूँ कि जितने लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं वे सभी इस प्रशन का जवाब देंगे जो इट बनती है वो किस मिर सीज का राइट एंसर होगा इसमें खा दुरूरत की जादा मात्र डालने पड़ती है इसलिए मिर्दाओं में इस प्रकार की मिट्टी से लेट राइट से प्राया इंट का निर्मार किया जाता है ऐसे प्रशन को आपको बार बार समझना पड़ेगा सरकारी सिच्छक बनना करनी है तो आपको इन सभी तथ्यों को कॉपी में लिखते चलना पड़ेगा मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रशन की तरफ देखें सिमेंट बालू और पानी के गाड़े घोल को क्या कहते हैं आपके पास दस सिकंड का समय है आपको देखना है सबसे पहला जब आपक कि इसे कहते हैं RCC कि कि से कहते हैं कंक्रीट कि कि शे कहते हैं और इस परस्डे का उत्तर इकदम आसान है यह गारा या मशाला के नाम से providing कंग्रीट क्या होता है छतों पर रखे जाते है RCC की डहलाई होती है गारा से भट्टा क्या होता जहाँ इड़ बनता है इसलिए इस प्रशन का जो उत्तर होगा वह सीज का राइट एंसर होगा सीज प्रशन का शही जवाब होगा एकदम सेलेक्शन वाली क्लास है सिच्छक बनने के लिए सरकारी सिच्छक बनने के लिए ये क्लास आपके राम बार का काम करती है हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रशन की तरफ आप लोग धैर रखे रहेगा कॉपी कलम से लिखते चलिएगा अगला प्रशन है आपका ब्राउन पेपर की से कहते बहुत ही यूनिक प्रशन है सभी साथी फटापर कमेंट करें जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे है प्रते दिन साड़े नो बजे एलारम लगा लें अगर आपको सरकारी सिच्छक बनना है तो और इसकी लिंक आपको टेलिग्राम पे मिलेगी जहाँ पे दुरगेश सरसर करके इलने भी दुरगेश फेस्बूक इस्टा ट्वीटर इलने भी दुरगेश सभी साथी फटापर कमेंट करें निसुल क्लास आपके लिए है ब्राउन पेपर कहा जाता है सभी साथी फटापर कमेंट करें जो लिए वीडियो को लाइप देंगरें सभी साथी फटापर कमेंट करें ब्राउन पेपर किसे कहते हैं जी हाँ एकदम राइट एंसवर है कि brown paper जूट को कहा जाता है जूट इसका right answer होगा ठीक और ये नगदी फसल के अंतरगत भी आता है नगदी फसल का पास जूट गन्ना समीह अलगभगे आपे इस प्रशन का उत्तर क्या होगा जूट इसका right answer होगा हम आगे बल रहा है अगले पिशन की तरफ जе आँ साथी हो नीली करांथी का संबन किश्य है एकदम आसान पिश्टन है शबी साथी कॉमेंट करके बताएंगे कि नीली कॉमेंट करके नेली क्रांथी का शंबन किश्य है जो लोग इस वीडियो को सोची अपने आपको परिक्षा हाल में है गलत हो जाएगा गोली थोड़ी नमार देगा लेकिन हाँ यहाँ से गल्टियों शम्शीकते हैं यहाँ पे मत्स पालन होगा जिहाँ नीली क्रांती का शंबंद मत्स पालन से है मचली पालन से है अगला प्रशनाप के शामने है भारत का सबसे बड़ा राजी कौन सा है अब यह देखना है अगर यह प्रसुची ने सही जबाब दिया वह असली में पता चलेगा कि वो सरकारी सिच्छ का बनने के लायक है वो सरकारी अध्यापत के अध्यापिका बनने लायक है तो जल्दी चे फटाफट कमेंट करिएगा कि भारत का सबसे बड़ा राजी क्या है सबी साती फटाफट कमेंट करिएगा कमेंट करके बताइगा जो लोग बीडियो को लाइब देख रहे हैं सभी साती फटाफट कमेंड करें बताइए एकदम सही जवाब है दिहान दीजेगा सबसे बड़ा राज जिहाँ पर कौन सा है एकदम आसान राजस्थानिस का राई टेंस वर है छित्रफल की दिश्ट कौन सा गर देखा जाए जैसे अगर हमने यहाँ पर भारत का मेव बना दिया ठीक है यहाँ पर सबसे बड़ा राष च्छित्रफल की हम बात करते है तो जी यहाँ जित्रा जो यह बिल्ट है इसे राजस्थान के नाम से जानते है यह सबसे ज़्यादा पूरे भारत में चप से पहला स्थान है और पहले पे देखा जाए तो पहले पे राजस्थान है दूसरे पर क्या है आपका मद्य प्रदेश है तीसरे पर क्या है महाराश्टर है चोथे पर उत्तर प्रदेश है यह भी पूछ सकता है कि उत्तर प्रदेश छत्रफल के दिश्टिकों से चोथे नमबर पर है, एकदम रटा मार लीजिएगा, एकदम रट लीजिए, क्योंकि आपको सेलिक्षन लेना है, आपको सरकारी नोकरी करनी है, इसलिए कोई भी प्रशन पूछा जा सकता है, अगला प्रशनम बढ़ते हैं, अगले प्रशन की तरफ, किसे दच्चुण भारत का शबी साथी, फटा फट, कमेंड करके बताएंगे, उत्तर भारत का मैंचेस्टर किसे कहते हैं, दच्चुण भारत का मैंचेस्टर किसे कहते हैं, शबी साथी, अगर आपको सरकारी नोकरी करनी है, शलिक्षन लेना है, तो गलत या सही जबाब देना शीखिए, यूगि गल इसलिए बात जानते रहेंगा कि मैप में अगर आपको बताना हो तो आप असानी से बता लेंगे हम आगे बढ़ रहें कि प्रश्णी की तरफ अगला प्रस्ण आपके सामने है निम्रिकित में से कहां इस तूप नहीं है एकदाम हलुआ प्रस्ण है आज काल ये प्रस्ण काफी ट्रेंडिंग है नहीं वाले प्रस्ण है ठीक है सभी साथी फटापट कमेंट करें कमेंट करके जबाब दें देखिए अगर आपने इस हैं तो मुझे एक काम करिएगा वीडियो को लाइक करने के बाद अपने शभी साथी मित्रों को शेयर करिएगा लाइक करने से परिशा नहीं कटेगा मोटिवेशन मिलता है यार हम मेहनत करके पढ़ा रहे हैं तो आपकी संख्या कितिनी बहतर हो रही है ये क्लास आपकी है म हमेक में स्थूप है ठिक और भरतों में राची में कोई भी स्थूप नहीं है इसलिए जो गलत है वही सही है इस प्रशन का उत्तर डी आपका राइट एंसर होगा जी हां डी आपका राइट एंसर होगा देखिए मैं अपनी क्लास निसुल्ग देता हूं लेकिन बाकी आपके बीच है निमनिकित में से भारत की स्रिम राजधानी क्या है सबसे पहला जवाब किसका आता है आज हम यह देखना है कि कौन इस प्रशन का जवाब सही से दे पाता है लोग निमनिकित में से भारत की स्रिम राजधानी कहां है क्या गजब का प्रशने बिविद का वीडियों को लाइब देख रहे हैं पहला काम लाइब करने के बाद अगर शेयर कर देंगे तो आपकी मित्र के पास आपके परिवार के लोगों के पास याएगा वो लोग भी पढ़ेंगे और वो भी सेलेक्शन के निजदीक पहुचेंगे कर भला तो हो भला मैं सभी मैं एकदम रटे लीजिएगा नेलूर है नेलूर कहा पर है यह जींगा जींगा मचली के लिए आंद्र प्रदेश में प्रसिद्ध है इसे भारत की स्रिम प्राजधानी कहा जाता है यह कहां पर है यह आंद्र प्रदेश में है ध्यान से दिख लिएगा यह आंद्र प्रदेश में है किसके लिए प्रसिद्ध है जींगा के लिए किसके लिए जींगा के लिए प्रसिद्ध है जींगा को अंग्रेजी में क्या कहते हैं लिख लीजिएगा श्रिप कहते हैं इस अंग्रेजी में स्रिम से कहते हैं इसलिए जींगा की राजधानी भात में कहा है अगर आप लोगों ने ध्यान से पड़ा कि भारत में जींगा की राजधानी कहां पर है जींगा की राजधानी तो भारत की जींगा की राजधानी नेलूर में है रट्टा माल लीजेगा ऐसे प्रश्ण कभी जीवन में गलत मत करिएगा क्योंकि मैंने बताया कि सभी साथी जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं वो यहाँ पर गलती कर सकते हैं परिचाहान में गलती मत करिएगा मैं आप सभी से एक गुरू दछणा को रूप में मैं आपका सर्छाथा हूँ मैं चाहता हूँ ठीक है आप लोग मैं चाहता हूँ कि आप सभी शाथी सेलेक्ट होकर जाएं और यही मेरी गुरू दछणा होगी हम आगे बढ़ रहे हैं यह दिसुल कलास आपके लिए है अगला है रिट डाटा बुक उन जातियों के बारे में जानकारी देता है जो लोग वीडियो को लाइप देख रहे हैं फटा फट कमेंट करके बता हैं कि जो रिट डाटा बुक है वो कैसे जातियों के बारे में जानक यू, शी, एन, ये रिट डाटा बुक को प्रकाशन करता है, इंटरनेशनल यूनियन फार्दा कंजर्वेशन आप नेचर एंड नेचुरल रिसोर्सेज, ये विश्व की सभी संकट प्राई जाती हों के, क्या करती है, उसकी अस्थापना 1964 में होई है, और यह संकट पन जातियों को एकठा करने का काम करती है, इसलिए यहां से किसी को भी गलती नहीं होना चाहिए, आपको सेलेक्शन लेना है, तो सभी बाते जानते रहेगा, पहला यह है, IUCN का फूल फॉन क्या है, रेट डाटा बुक जारी करती है, इसकी अस्थापना कब होई थी, 1964 में होई थी, और इसका काम है, शंकट पन जातियों को जानते, किलियर हुआं, किसी कोई डाउट, होद कमेंड करके पूछेगा, मेरा उद्देश आपका है, और आपका उद्देश आपका सेलेक्शन है, इसलिए आप सभी साथी चुड़े रहेगा, आगे बटा के लिए प्रश्ण की तरह, अगला है, रेट डाटा बुक में किसका ब्योरण दिया जाता है, एक गदा महासान प्रश्ण है, उमीद करता हूँ, सभी साथियों के सभी साथी बता है, देखिए, पादब के वल संकट पन पादब जी नहीं, जीवाश पादम जी नहीं, बिलब्द जी नहीं, संकट पादब जीव और जन्तु दोनों के लिए, इसलिए इस प्रश्ण का उत्तर ए होगा, ए इसका राइट एंसवर है, इस पे ताला ए पर अगले प्रश्ण की तरफ हम बढ़ते हैं, भारत किस राज को चावल का कटोरा कहते हैं, फटा फुट कमेंड करिएगा, जो भी साथी लाइब है, दस सेकंड है आपके पास, इन दस सेकंड में जबाब देना है, सबी साथी फटा फुट करें, निसुल क्लास आपके लिए रियाश्चित में, देशित में हैं, सरकारी सिच्छक बनाने के लिए आपको गौर्मेंट टीचर बनना है, तो सभी प्रश्ण का जवाब देना है, गलत या शही और अंतर तक बने राना है, नो डाउन करते हुए चलना है, भारत किस राज को चावल का कटोरा कहते हैं, रा जादा चावल, जादा चावल किस राजी में होता है, इसका जवाब आप लोग कमेंट करके बताईएगा, किस राजी में होता है, लेकिन चावल का कटोरा पूछा है, तो आंदर प्रदेश को, आंदर प्रदेश को, जी हां, चावल का कटोरा कहा जाता है, ठीक है, समझ में अगर पूछा जाए कि पहले स्थान पर कौन है तो पस्चिम बंगाल है कौन है पस्चिम बंगाल है लेकिन चावल का कटोरा अंधर प्रदिश को कहाजाता है कभी चीवन में गलती मत कर जिएगा क्योंकि आपको सेलेक्शन लेना है और सेलेक्शन देने के लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा और वहाँ आप अगर कर पाते हैं तो आपका धन्यवाद और आपके लिए ये क्लास सराहनी होगी और आपके जीवन के लिए यादगार होगी ठीक है मैं अगे पड़ा अगले प्रश्ण की जो लोग उस video को लाइप देख रहे हैं फटा फट कमेंट करेंगे सबी साती फटा फट कमईट करें सबी साती फटा फट कमेंट करिए जबाब देगे गलत्य है जरुत दो बौत-ट जिन्दिगी का सरकारी सिथ्छक बनने जा रहे है इसका उत्तर तो पता होना चाहिए वा दांते तक पढ़े लिए तो हम आगे बढ़ना के लिए प्रश्ण की तरफ एकदम सही जबाब सभी ने सही जबाब दिया है सभी को बढ़ाईया शुक काम ना है हम आगे बढ़ रहे हैं ठीक है किलियर चली अगला प्रश्ण आपके सामने है सार की लडाई किस देश में प्र रहे हैं वीडियो को शेयर जरू करिएगा आपको अगर आपको लग रहा है किसी की जीवन के लिए बैत्तपूर है किसी गरीब से का इससे सलेक्शन हो सकता है तो उनके लिए वीडियो को शेयर जरू करिएगा लाइक करने के बाद पैसा नहीं कटेगा आपका कर भला तो हो बहला तो कि एकना सई एकने सभाव आप सब क्या रहे हैं इस पेन इसार होगा जी हाँ सातियों इस पेन स्कार सही जवाब होगा रक्ठ आमाट दिजिएगा एकना प्रटिजिए इस पेनअगे प्षणका सही जवाब है हम आगे बढ़ एगले प्रश्ण की तरफ ठीक है अगला है इस पेन था अगला है भारत का पहलो प्रधान मंत्री को था फटाफट कमेंट करिएगा जो लोग इस वीडियो को लाइब देखरें सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे इस प्रश्ण का जबाब जरूर देंगे सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे जो लोग इस वीडियो को लाइब हैं ओ फटाफट कमेंट करेंगे बताएंगे सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे जबाब देंगे भारत का पहला उप्रधान मंत्री कोन है बताईए सभी साथी बड़ा परकमन करिए देखिए भारत का पहला उपरधान मंतरी पूछा है पहला उपरधान मंतरी बल्ला भाई पटेल बल्ला भाई पटेल इस प्रशने का राइट एंश हो रहा है बल्ला भाई पटेल ये इसके पहले है और सबसे ज़्यादा धान दीजेगा भारत में सबसे ज़्यादा उपप्रधान मंतरी देने वाला राजी कौन सा है वाला राजी किसी को पता है गुजरात है लिख लीजेगा गुजरात भारत में सबसे ज़्यादा उपप्रधान मंतरी दिया है रटा मार दीजेगा एकदम रट्टा मार दीजिएगा, दूसरा, ये पहला हो गए और मुराजी देसाई दूसरे हैं, एकदम रट्ट लीजिएगा, ठीक हैं, लालकिसाड अमारी अंतिम और तीसरे भी हैं, ठीक हैं, सभी गुजरात राजश हैं, अभी तक साथ उपरधान मंत्री हुए हैं, अभी तक सा साथ उपरधान मंत्री हुए हैं, साथ ठो, लिखना चारी लिजिएगा, साथ में कौन-कौन, बल्लाभाई पटेल, मुराजी देसाई, और आपके लालकिसाड अमारी, जग जीवन राम, ये सवंत राम चोहान, देभी पाल, चौधी चौन सिंग, साथ लोग भारत के उपर पार कहां पे है, आपकी स्टीज अगर हल कर लेते हैं, बहुत सारे प्रिशन सिच्छक भरती में आपको हूबहू मिलेंगे, जो आप यहां पर पढ़ रहे हैं, वही आपके परिच्छा में आएंगे, एक दम हूबहू, साधे नो बजे, इलारम लगा लीजिए, अगर आप को सरकारी सिच्छक भरना है, सरकारी नोकरी करना है, तब सभी साथी पटाबर कमेंट करें, जीम कारवेट कहां पर है, सभी साथी पटाबर कमेंट करें, इसका पुराना नाम क्या था, सभी साथी पटाबर कमेंट करें, बताएंगे, इसका पुराना नाम क्या था, यह भया लाइब देखने वीडियो को यह सेलेक्शन लेना है कि मैं आगे बढ़ रौगले पिश्णी की तरफ जी यहां नैस्टनल हैली पार की जी राइट एंसवर बहुत सही लगे रहो मित्रों लगे रहो नौकरी तो आपके कदमों में आएगी ऐसे लगे रहो शेरो नौकरी आपक सब्सक्राइब राजस्थान में नहीं है राजा जी राष्ट्य उद्यान यह राजस्थान में नहीं है कहा पर है सभी साथी बताईए यह उत्तरा खंड में है जिसकी अस्थापना 1983 में होई थी एकदम सही जबाँ एकदम राइट एंसवर जी हाँ बहुत अच्छा लग रहा है अगर जितने भी सरकारी सिच्च ओक सिच्चिका है यहां पर कितने प्रस्ण आपके तयार चार प् काजी कहां पर है वो तरा खंड में है जिस किस्थापना वो नई सो तिरा से मुही थी जी यहां एक्दम राइट एंस हो रहा है अगर आपको सरकारी सिच्छा क्या सिच्छिका बनना है तो सारे प्रश्ण का जवाब देना होगा एकदम से क्योंकि आपको सेलेक्शन लेना है एक सिट आपको बचानी है हम आगे बढ़ रहे हैं चलिए हम आगे बढ़ आगे प्रश्ण की तरफ काजी रंगा नेशनल पार कहां पर है बिवित की क्लास है आपके जीवन के कित्यासी क्लास होगी जहां से सेलेक्शन आपके कदमों में होगा फटा पट कमेंट करिएगा जो भी साथी वीडियो को लाइप देख रहे हैं काजी रंगा नेशनल पार कहां परिस्तित है फटा फट कमेंट करिएगा जो लोग वीडियो को लाइप देख रहे हैं फटा फट कमेंट करिए बताईए काजी रंगा नेशनल पार कहां पर है शबी साथी फटाफट कमेंड करिए एकदम हलुआ प्रस्टन है अरी भाईया अगर हमें हाँ मैप बना दें क्योंकि हमें मैप से भी पढ़ना है क्योंकि हमें सरकारी नोकरी जो करनी है आपको सरकारी नोकरी करनी है और वीडियो को लाइक करके सेयर कर दो ठोको लाइक ठोको सेयर यहां पर द्यान दीजिएगा काजी रंगा की बात कर रहा है तो काजी रंगा यहां पर यह दिखिए यह बिल्ट जो है यह असम है कौन सा राज्य है इसी का नाम असम है और असम में काजी रंगा नेशनल पार्क है और ये एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रशिद है ये एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रशिद है एक दम राइट एंस वर है बहुत अच्छो भारत तो नहीं बन पाए क्योंकि मुझे एक जीज चीज करना है आपको location दिखाते चलना है जी हाँ क्योंकि आपको कभी दिक्कत नहों पाए ठीक है एक सिंग वाले गेंडे के लिए है मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्ण की तरफ जी हाँ साथियो आगे बढ़ रहा हूँ मैं इसकी इंसर चाहे तो कर सकते हैं अगला प्रश्ण आपके सामने डिस्पले पर है पितवी पर सबसे लंबा टिकने वाला ब्रिच कौन सा है यह बिवीद चला है एकदम राइट एंस और आपको देना है यह बिवीद का प्रश्ण है जी हाँ साथियो सभी साथी पड़ाबर कमेंगर जबाब दे जो लोग इस वीडियो को लाइट दे रहे हैं सभी साथी जबाब दे जी यहां जिके ऑनलाइन जोडने के लिए आप जब 630-634-367 पर करके जोड़ सकते हैं यह जोन पूर्जन पर से चलती है प्रद्दी निसुल के साढ़े न इच्छे कौन सा है कमेंड करिए फटाबर कमेंड करिए जलियल दी यार इतना सरल प्रशना आप लोग नहीं जबाब देते देखिए इसका उत्तर होगा शिकुवा डीस का राइट एंसर होगा शिकुवा पितिवी पर सबसे लंबा टिकने वाला इसे शिकुवा कहते हैं इ लगभग यह 83 मीटर होता है लगभग क्या होता है 12 से 83 मीटर तक होता है इसका लगभग 1500 पुराना प्रिच्च है कितना िद्धार्णी सब वर्स पुराना बिच्छ है एक कई सब साल पूराना बिच्छ है इसलिए इस प्रकतेख है इसको कर लेंगे सेलेक्शन लेना थो बागी आक ति अच्छा हमाँ के बढ़र एक लिए प्रशनी की तरब ये प्रशने का ट्रेंड बदल दा है अब कच्छनाई गस्तर भऻाया जा रहा है हमाँ के बढ़र एक लिए प्रशने की तरब green park stadion कहां पर है शवी साती फटांफट कुमेंट करेंगे और जबाब देंगे एकदम राइट एंज वर है जी हाँ एकदम सही जबाब देना है ग्रीन पार्क ये भाईया अगर सिच्छक भरती के त्यारी कर रहे है उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश प्रामरी जूनियर सिछक बनना है सरकारी सिछिका बनना है आपको तो याद रखिएगा ये उत्तर प्रदेश के कानपूर में है ये कहाँ पर है ये उत्तर प्रदेश के कानपूर में है एक दम से समझ लीजिएगा मैं आगे बढ़ रहा हूं कि ले प्रशनी की तरफ कानपूर इसका राइटेंस हो रहे हैं डीस का सही जवाब होगा अगला है राष्टियत्ता परिशत के धच कौन है सभी साथी जवाब देंगे ये बिवित के साथ सा जीयस साइन्स मतलग 50 नंबर की एक मैलातन सिरीज है इस सिरीज को अगर एक बारा पूरा देख लेते हैं तो 50 नंबर की बहत्ता सिरीज तायार होगी जिसमें बिवित से एक भी प्रशन गलत नहीं होगा तो वीडियो को लाइक और सेर कर देयार लाइक ठोके सेर कर दीजिए जितने लोगों वीडियो को लाइक और सेर किया है इस्वर करें वो जल्दी से साथकारी सिच्चक और सिच्चका बने जितने लोगों इस काम में अपना योगदान दिया है इस्वर उन्हें पहली बार में अगली बार जब भी बैटे उनके दामन में सिच्चक और सिच्चका का पद हो और अपने विद्यालों के जाकर अपने माता पिता का नाम रोशन करें राष्टी एकता परिशत का अध्यच परधान मंतरी होता है याद रखिएगा राष्टी एकता परिशत इसे हम NIC कहते हैं राष्टी एकता परिशत इस परिशत का गठर राष्टी एकता में समाधनितु किया गया था इसकी जो पहली बैठक होई थी पहली बैठक पहली बैठ पता किसी को 1962 में हुए थी राष्टी तर परिशत का ध्यच प्रधान मंत्री होता है इसकी पहली बैठक 1962 में हुआ था क्लियर मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले पश्टी की तरफ रट्टा मार दीजिए आप लो शिक धर्म सिखों के धार्मिक अस्थर में निम्न में से कौन सा स्थर भारत में है एकदम सही जबाब देना है आपको क्योंकि कुछ दिन पहले यह आपके लिए आया हुआ था द्यान दीजेगा नहीं है पूछा है नहीं है तीन है और एक नहीं है जबाब दीजेगा सभी साथी फटाबर कमेंण करें जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहा हैं डेली साड़े 9 बजे साड़े 9 बजे सरकारी सिच्छक बनने के लिए मैराथन इल्यानिवीद दू और किया कि तरफ से चलती है मैं स्वयम्द सरकारी ध्यापक हूँ मैं अपने बच्ची वीसमय में अपना शमय निकालकर आपके लिए इस अपना बैतर देता हूँ ताकि आप सबी भविष्ण में हमारी तरह सरकारी सिच्छ यह हमसे उपर बिजाकर जूनियर में सिच्छ बने और अपने मातापित अपने परिवार अपना नाम रोशन करें देखिएगा यहाँ पर एक उत्व प्रश्न को हमें जानना है यहां पर केशोगर साहिप भारत में है पाउटा साहिप भारत में है नान देड लेकि ननका साहिप जो है यह गलत है और यह पाकिस्तान के पंजाब प्रांते में इस्तित है यह प्रथम गुरू नानक देव से समधित है ठीक है यह धार्मी कस्तर प ठीक है, मैं आगे बढ़ रहा हूँ, अगले प्रश्ण की तरफ, मैं आगे बढ़ रहा हूँ, अगले प्रश्ण की तरफ, सभी साथी फटाफट कॉमेंट करते रहेंगे, अगला प्रश्ण आपके सामने है, पेकिंग किसका धर्मस्थल है, सभी साथी फटाफट कॉमेंट कर यह है पेकिंग किसका धर्मस्थल है देखिए यहां पर आपका मैं समय बरबाद नहीं करूंगा ताओ वाध का दर्मस्थल है ठीक है अगला परस्तन आपके शामने है कौ жест इस्मारक 200 धरोहर 20 धरोहर estaba के श्मारकों में सबसे पहले बसा हुआ इस्मारक est इसमारक करें यह बिबित का और में कीपार 살아 평 2015 में आपको आज पॉर्प स्रेश को पूरा देख लिए तो पांच नंबर की पूरे हो जाएंगे जार आप लाइप इस वीडिप को शेयर करके कम सकम एक हजार सूप पर संख्या कर दीजिए गर आप भी मेरी तरह सिच्छक होते हैं तो इतना काम जरू करिएगा आईए इस प्रिष्ण का जवाब हम लोग जानने का प्रयाश करते हैं कि कौन से इस मारक बिस्व धरोबार के इस मारकों में शब्षे पहले बसा हुआ इस मारक है तो इसके बारे में देखते हैं आगरा किला 1983 में लाल किला 2007 में जैसल मेर किला 2013 में अमेरिका किला 2013 में अब आप बताएए यहां पर इस प्रिष्ण का उत्तर क्या होगा मैं उमीद करता हूँ आप इसका जवाब तुलंद दे पाएंगे जी विश्व धरो इलनी भी दुरगेश को अपना परिवार मानिएगा और अगर आप बेसी सिच्छा में आने जा रहे हैं तो बेसी सिच्छा के परिवार में हम भी हैं और इस परिवार में आपका श्वागत है और इसलिए लोगों को तक पहुचाना आपकी जिम्यवारी है इसलिए इस प्र सब्सक्राइब काना फ्र喝 में समारक नहीं है जो लोग जो सब्सक्राइब करें गें ऑ कमिंट करके जब आप देंगे कि सभी साथी에서 Red कमेंट करके बताएंगे ए ड का इस में एक थोड़ी जैपूर में हैं कहाँ पर है जैपूर में इसलिए गलत है और यही शही है यहां से दान दीकसी क्योंकि कुतुब मिनार दिल्ली में लाल किलां दिल्ली में हमायुक मकबरा दिल्ली में जंतर मंतर जैपूर में और इसलिए प्रशन का उतर जो होगा वो क्या होगा जंतर मंतर ह होगा समझ यह द्हां और 2010 में समलित किया गया था विष्व दरोहर सुची में इसे 2010 में समलित किया था मैं आगे चल रहा हूं अगले पिस्नकी तरह ठीक है क्या आप लोग मदद करेंगे इस वीडियो को अपने सभी गुरूपों में पहुचाने का इस वीडियो को अपने फेश्बूप के पोस्ट करने का इस वीडियो को अपने श्टीटास पर जगा देने के लिए अगर हां तो आपका बहुत धन्यवाद होगा मेरी तरफ से मेरी आत्मा मेरी मेहनत का प्रतिफर निकल जाएगा क्योंकि मैं इतनी मेहनत से आपके लिए प्रस्ण तैयार करता हूँ और आपके बीच लाइब आजाता हूँ अपने सारी काम छोड़कर अगला है भारत का राष्टी पुष्प कौन से एकदम सरल प्रस्ण है मैं आपका य ज़्यादा शमय नहीं लोंगा वेकि बहुत सारी प्रस्ण आपको करने हैं भारत का जो राष्टी पुष्प है वो कमल है यह आपको सबको पता होगा मुझे नहीं लगता किसी का उत्तर गलत होगा इसका जो बैग्यानिक नाम है यह पूछ सकता है बैग्यानिक नाम क्यों कोई कमेंट करके बता है इस प्रस्ण का बैग्यानिक नाम क्या है तो बैग्यानिक नाम नेलंबो न्यूशी फेरा है नेलंबो न्यूशी फेरा न्यूशी फेरा इसका बैग्यानिक नाम है ठीक है इसलिए इस प्रस्ण का उत्तर 20 का राइट एंसर होगा हम आगे बढ़ना अगला प्रश्ण की तरफ अगला प्रश्ण है भारत का राष्टी फल कौन सा है तो मैं चाहूंगा इस प्रश्ण का जवाब फटाक से दीजी मैं आगे बढ़ू इदम सरहले मतलब मैं आपका समय बरबाद नहीं करना चाहूंगा राष्टी फल क्या है आमें एक दम हल्वा अगला प्रश्ण है आई आप सिच्छक बनने जार रहे हैं गौवर्मेंट सिच्छक बनने की तयारी कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपको यह पता होगा आगे बढ़ रहे हैं दच्छण भारत की सबसे प्राचीन भासा कौन है शभी साती फटाफट कॉमेंट करेंगे क्लास खतम होने के बाग इसकी लिंक आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी तुर्गेशर सर्च करके सभी टेलीग्राम जोयन कर लेंगे जिनको डेली क्लास पढ़नी है सेलेक्शन सबसे प्राचीन भासा क्यों सीयए ये निशुल क्लास आपको प्र्द्व साड़े 9 बचे इन लगिन धुर्गेश पर लğğाइब चलती है सभी साथी फटाफट करेंगे कमेंट करके जबाब करेंगे कि दच्छण भारत की सबसे प्राचीन भासा कौन एक है तोड़ी देखें, दच्छिण भारत की, अगर सबसे प्राचीन भासा की बात की जाए, तो भही आपनों कमेंट करके बताइए, वरना हम तो इस प्रशन को बताएंगे, देखें, दच्छिण भारत की सबसे प्राचीन भासा तमिल है, कौनसी है, तमिल है, तमिल जो है, ये द्रबिड भासा माने जाती है और यह कहा जाता है कि यह तीन हजार इशापूर यह तीन हजार इशापूर से भी पुराना है तीसरी सताबदी इशापूर के आसपास इसके सिलालोग के भासा प्राप्त हुए इसलिए इस प्रशन का उत्तर भी होगा सोचिए अगर पूछ लिया जाए तमिल किस परिवार का है तो द्रविड परिवार का है ये तीन हजारी सा पूर बोली जा रही है ठीक है इसलिए पशन का उत्तर क्या होगा क्या होगा आपका तमिल इसका राइट एंसर होगा मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले पशन की जौहलाल नहरू के साथ जुड़ा है अभी आपने देखा होगा कुछ दिन पहले जेन्नु को लेकर एक बड़ा विवाद चला है कि जेन्नु का नाम बदल कर स्वामी विवेकरन इन्वर्सिटी के आजाए तो इसलिए ये प्रशन आपकी परिच्छ में पूछा जा सकता है कि जौहलाल नहरू के साथ कौन सा जुड़ा हुआ है मैं उमीद करता हूँ कि जितने लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं वे सभी इस प्रशन का जबाब जरू देंगे शबी साथी फटा फट कमेंट करेंगे कमेंट करके दियेगे प्रशन का जबाब देंगे बताईए ध्यान से देखिएगा फटा फट कमेंट करके बताईएगा इस कूलों में कौन सा जौहल नहरू के साथ जुड़ा हुआ है एकदम राइट एंसर नवोधे श्कूल नवोधे श्कूल इसका सही जवाब होगा ये नवोधे बिद्याले का स्था अपना भारत के पहले परदानमंत्री जौहला लेहरू के नाम पर किया गया था ठीक है जिसका नाम जवाहर नवोधे बिद्याले रखा गया था ठीक है इसलिए प्रश्ण का उत्तर क्या होगा 20 का सही जवाब होगा 20 प्रश्ण का राई टैंसर होगा जी हाँ साथी हो हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्ण की तरफ तो 1985 में भारत के पथम पढ़ान मंत्री पंडी जहला लेरू के नाम पर जोहर नमोदे वित्याले र करना चाह रहे हैं यह प्रश्ण आपके लिए सबसे ज़्यादा महत्त पूर्ण है शबी साथी बढ़ पर कमेंट करें जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं निमली कितमे से किसका समन्द भू बिग्यान साखा से है एकदम राइट एंस और आपको देना है मौसम बि प्रश्ण की तरफ अगला प्रश्ण आपकी बीच है कि निमिकित में से कौन सा राजनीतिक दल राष्टी राजनीतिक दल की रुप में मानता नहीं प्राप्त किया है शबी साथी फटापर कमेंट करें देखिए इस प्रस्ण में थोड़ी सी दिक्कत हो गई है मैं आपको मैं यहाँ पर बताना चाओंगा यह प्रस्ण गलत है यहाँ पर सभी है पहले छे थे ठीक है छे लेकिन अब साथ हो गए इस प्रस्ण में थोड़ी सी गलती हो गए मैं यहाँ पर तोड़ा आप लोग जानते रहेगा कबसे दो दिसंबर दो शितंबर 2016 16 इनके संके कितीने हो गई, 7 हो गई इसलिए प्रषण गलत है इसको गलत कर लिजेगा, इस से में Trigugal Congress भी है, प्रषण को टाइप करने में थोड़ी सी गलती हो गई, Trigugal Congress भी अब हो गया, सा क्रश्ण अगर पूस देगा तो Trigugal Congress है, ठीक है इसलिए पश्ण को गलत हम लोग कर देते हैं यहाँ पे चार हो प्याज़े नहीं था अब ये भी हो गया 2016 में अब कितने हो गए साथ हो गए पहले कितने थे छह थे ठीक है चलिए अगला पश्ण आपके लिए कागची खोच कहां की गई थी कागची खोच कहां की गई थी सभी साथी फटाफट कमेंड करके बताईए सभी साथी जोलुग वीडियो को लाइब देख रहे हैं कागची खोच कहां की गई थी सभी साथी फटाफट कमेंड करें सभी साथी फटाफट कमेंड करके बताईए जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं चीनिस प्रश्न का सही जबाब होगा साड़े नौ बजे क्लास चलती अलारम लगा लिजिए सेलेक्शन वाली क्लास बिविद जिसका कोई भी नहीं है काश्ट शब्द किस भासा से लिया गया है एकदाम आसान प्रश्न है और यह बिविद है यहां पर सभी पिस्यों का समाव देख रहे हैं दिखिए यह पुर्तगाल से लिया गया शब्द है कहां से यह पुर्तगाली शब्द है अगला आपका है इमारत विस्यों की सबसे बड़ी इमारत है सबी साथी फटाबर कोमेंट करिएगा यह डेली क्लास साड़े नौ बजे निसुल चलती है अन्य क्लास के के लिए आप यहाँ पीछ नंबर पर वाट्सेप करके जांगर ले सकते हैं यह लर्णी दुर्गेश का नंबर है नहोट्स और क्लास समदीर जोन पुर्जन पर से क्लास साड़े नौ बजे लर्णी दुर्गेश पर निसुल्क चलती है सरकारी सिच्छक बनाने के लिए मैं सरकारी सिच्छक हो आपको निसुल्क पढ़ाने के लिए एक्दम टाइम से आजाता हूं और आप भी टाइम से आजाए गरिए कौन सी मारत सबसे उची है दिखिए यहाँ पर अगर पश्ण पूछा जाए कि इसका उत्तर क्या होगा तो बुर्ज खलीपा इसका सही अगला प्रशन है किस नगर को इलक्ट्रोनिक नगर कहा जाता है यह बिवीद का प्रशन है और आपके सेलेक्ट्सन के लिए प्रशन है सभी सद्क्राइब करें, जितने लोगोई वीडियू को लाइक को सेर कर दिया उनका बहुत-बहुत धन्यवाद इस तोबर करें वो जल्दी सरकारी नोकरी करें जितने लोगोने वीडियो को लाइक किया है भगवान के जिंद्गी पर एची से करते रहे हैं अच्छे लोग का इनतजार यह बेशिक सिच्छक परिवार परीवार कर रहा है और आप सभी को निश्छा मात्यम से आप सभी का स्वागत करता हूँ आप भी सरकारी सिच्छिका बने अध्यापिका बने इलक्ट्रोनिक नगर किसे कहते हैं फटाफट कॉमेंट करके बताइएगा मैं अजे गेस्ट पेकल्टी करूप में लेने भी दुर्गेश पर निसुल पढ़ाने के लिए आ कहा जाता है भारत की IT केप्टल है भारत की IT राजधानी कहाजाता है अगला प्रशलाप के लिए है क॑ ऐज्तेव करते हàng दो इसका जबाब आप जरूर देंगे सभी साथी फटाप चैसिशल नहींuu को बिलेस्त दिया जाता है बुरे लोग को नहीं क्योंकि जिनकी मांसिक्ता बुरी होती है उन्हें कोई भी राइट नहीं है मैं हमें साहिस्षूर प्रात्ना करूंगा अच्छे लोग अच्छे जगा जाए तक यह अच्छों की पैचान हो सके बुरूं में गिंती का जवाब दे लेंगे इलहाबाद नहीं है कानपूर है बंबाई है जमसेथपूर यह नहीं है इसलिए इस प्रश्ण का उत्तर क्या होगा डीस का राइट एंसर होगा मेरी बात को समझने का प्रयाश करिएगा मैं आगे बढ़ रहा हूं कि प्रश्ण की तरफ अगला परश्ण आप की बीच है निवनिकित में से कौन से सर गलत जोड़ा है तीन सई एक गलत है फटाफट कमेंट करके बताईएगा कौन सा जोड़ा गलत है तीन सई है एक गलत है सभी साथी फटाफट कमेंट करेगे शबी साती किसी भी क्लास के लिए टेलीग्राम जोईन कर लेंगे टेलीग्राम पे सभी क्लास की नटिपिकेशन आपको मिलती रहेगी यहाँ पे निसूल क्लास निसूल कुनोर्स मिल जाएगी और यह सिच्छक बढ़ती लिखित परिच्छा की बीवित की क्लास साड़े नो बजे निशूल चलती है एलारम लगा लीजिए गर आपको सेलेक्षन लेना है तो देखिए पंडीचेरी फ्रांसिस माटिन श्रही जवाब अहमदाबाद अमध साफ मद्रास फांसिजी सही है कलकत्ता लाड कलाहिप तो भईया जी कलकत्ता का जो संस्थापक था जाब चार नोग था कौन था चार नोग था इसलिए जो गलत है वही सही है इस प्रशन का उत्तर डी आपको सही चैन करना होगा ठीक है किलियर किसी को हुआ कोई समस्या बताइए किलियर मैं आगे बढ़ रहा हूँ रेश के घोड़े रेश में चलगते खेत्मनी और अब रेश के घोड़े है और रेश के घोड़े को दवडा दीजेगा जाब चारला इसका नाम पूरा नाम है जाब चारलो किलियर हुआ ने चार प्रशन आपके होगे ठीक है अगला है राज सब्दिका परियोग सबसे पहले किष्णी किया मैंने बताई ये बिविद है ये बिविद है आपका और बिद्यमाई कसम मैं इसलिए कहता हूँ आजे टीचर के तोर पर आजे साथी के रूप में ये बच्पन उन्लोग ऐसा करते है तो मुझे लगा कि ऐसे क्या होती है हम अपने बच्पन को याद कर पाते है और बच्चों के साथ जुडाओ मसूस कर पाते है और बहतर सिच्छा के लिए जुड़ पाते है ठीक है राज्य सब्दिका परियोग सबसे पहले किस नहीं किया था तो मैं चाहूँगा आप जल्दीस जवाब दे तो राज्य सब्दिका सबसे पहले मैक्या वेली ने किया था किस में अपनी प्रसिद पुस्तक इनकी प्रसिद पुस्तक की बात कीजए किस पुस्तक में इसका जिक्र किया था किसी को पता है दप्रिंश में दप्रिंश में इन्होंने इसका जिक्र किया था याद रखियेगा मैक्या वेली ने दप्रिंश किताब में सबसे पहले राज्य सब्द का प्रियोग किया था यह प्रश्ण याद रखेगा क्योंकि मैंने आपको बता दिया कि पुस्तक का नाम दा प्रिंस है जिसमें उन्हें सबसे पहले राज्य सब्द का प्रियोग किया था ठीक है किलियर हो अगी नहीं ठीक है मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्ण की तरफ देखिए सिप्र पुलिस थाना जो संसार में सरोत्तम माना जाता है कहां पर है तो याद रखेगा मैं आपका प्रश्ण का ज्यादा समय महीं लोगा देखे एसिया की सरोत्तम पुलिस थाना चुना गया था किसे ये जैपूर में है कब चुना गया था याद रखेगा 2009 में कहाँ पर सिप्रपत पुलिस थाना जैपूर में है किलियर मैं आगे बढ़ा अगले प्रेशन की तरव मैं आपका समय नहीं लूँगा पर्यावर्ण सरच्छन के लिए कौन सी अंताराष्टी एजनसी काम कर रही है एकदम आसान प्रेशन इसको जरूर जवाब देना है शबी साती फटाफट कमेंट करिएगा कमेंट करके बताइए सबी साती फटाफट कमेंट करें यह सेलेक्टेट कोश्चन है आपके लिए जिसको मैं आपके लिए रात भर जगे के सेलेट करता हूँ ताकि आप भी सरकारी से चक बन सकें सरकारी नौकरी कर सकें और ठीक है और सबसे बड़ी बात है आपके माता-पिता आप पर भरोशा क करें और आप अपने माता-पिता लिए कुछ बहतर करें यह क्लास देशित में राष्ट में निसुल का है ताकि आप सबी एक राष्ट के लिए एक बहतर सिच्चक बनकर इस बेसिक परिवार में देखिए परियावन सच्चन के लिए ध्यान दीजेगा ग्रीन पीश है क्या होगा ग्रीन पीश होगा इसके बारे में थोड़ी शेम बाते कर लेते हैं ग्रीन पीश एक गैर सरकारी परेवन संगतर अगर इसकी अस्थापना की बात करें तो 1971 में इसके स्थापना 1971 में ती कहा वो थी बैकूर में होई थी लिखते चलिएगा मैं इसे पढ़ा चुका ठीक रेखिया तब मुख्याले है क penalty में सिथे गणा और पीटेट सूपर टेड़ की लिए आपको इस टेलीग्राम पे जोड़ना होता सबी क्लास के लिंक मिल जाएगी ठीक है सभी फ्री क्लास, यूपी टेट, सीट, सुपर टेट, सिचक बढ़ती, केवियाश, डियास, सभी क्लास की लिंग, आपको टेलिगराम पे मिल जाएगी, फेस्बूक पेज, इस्टाग्राम, ट्विटर, यूटूब, इलरी पे दुर्गेश पर, मैं आगे बढ़ रहा ठीक, आगे बढ़ रहा हूँ, अगले पिश्टी की तरफ, अगला पिश्टन है, वन महुत सो किसे समंदित है, सभी साथी फटाबर कमेंड करेंगे, जबाब देंगे, सरकारी से च्चक बनने के लिए, एक्टम महत्तपून क्लास आपके लिए, लाइब आ रही है, सभी पिडियो को लाइक और शेयर जरू कर दीजएगा, आप लोग, आप लोग सुनना चाहरे थे, कि आज विद्ध्या मही कसम नहीं कहा गया, ठीक है, बताइए, वन महुत सो किसे समंदित है, फटाबर कमेंड करेंगे, आप लोग, आप लोग को बश्पन की याद दिलाने के लिए कर्शम आजाती है, ताकि आप लोग सेयर करें, वन महुत सो समंदित किसे है, देखिए, वन महुत सो का समंदित कर देखा जाए, तो पीड़ लगाने से, किसे है, पीड़ लगाने से, जी हाँ, प्रकित को हरा भरा करने के लिए, वन महुत सो कब मना जाता है, कमेंड क क्लास आपके खतम करते हैं काफी देर से काफी लंबी क्लास लिए अगर आपको सारकारी से इच्छक बनना है तो साड़े नौ बजे इलनी भी दुर्गेश पर लाइब मैं आप सरी का स्वागत करता हूँ मैं श्रेम गवर्मेंट से च्छक हो चुका हूँ लेकिन मैं ये चाहता हूँ आप सभी गवर्मेंट से च्छक बने और आप अपना बहतर दें इश्वर से मैं प्रात्ना करता हूँ कि जितनी मेहनत से जितनी इमानदारी से मैं अपना बहत करिएगा कि कितने लोग प्रदीन सारे 9 बजे एक सरकारी सिच्छक बनने के लिए इस वीडियो पर लाइब रहेंगे उपने सभी साती मित्रों को 10-10 लोगों को जोड़ा जाएगा ठीक है सभी सातीों को बहुत बहुत धन्यवाद सुक्रिया इस्ट्वर करें जितने लोगों इस वीडियो को लाइक और शेर किया है फिर चल्दी से सरकारी सिच्छक बने जितने भी गोला लगाएं पर इच्छाहलमन का एक भी गोला गलत ना हो जितने लोगों ने हमारा सपोर्ट किया है मैं हमेसा उनके साथ रहूँगा मैं हमेसा उनका सपोर्ट करूँगा यह है एक वीडियो एक निसुल सिच्छा की कलास किसी की जिंदिगी में एक पड़ा बदला उला सकती है जल्दी करेंड फियर की कलास आपको मिलती रहेगी तो यह आपके संख्या बल पर डिपेंड करती है आपको चाहिए कि अगर आप इलनी भी दुरगेश की मदद करेंगे लोगों तक पहुचाएंगे शंख्या बल देंगे तो हमें और मोटिवेशन मिलेगा जैसे मैं आपको मोटिवेट करता रहाता हूँ क्योंकि रेश के घोडे रेश में अच्छे लगते हैं खेत में नहीं और आप रेश के घोडे हैं अगर घोडों से खेत जुतवाया जाए और गदों से रेश कराई जाए तो क्या जा रहा होगा इसलिए आप सभी रेश के घोडे हैं ठीक तो इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद राफशभी की वज़े से मुझे ग्रेचन पर जोनपूर मिला है और कारेकाल भी चलना है और हम लोग जुड़े हुए हैं तो बहुत-बहुत धन्यवाद इसलिए मैं जे गेस्ट फेकल्डी ग्रूप में निशुल क्लास लेका राता हूं शाड़े नो बजे प्रश्णों को तयार करता हूं और आपकी बीच लेका राता हूं ताकि आप भी सरकारिय ध्यापक और अध्यापिका बन सके और आपको बशपन से याद को जोड़ने के लिए पिद्ध्यमाई को लेका राता हूं क्योंकि NCUP 2005 कहता है कि बच्चों को उनके वास्तिवी ग्यान से जोड़ने की जगा उनके परियावन के ग्यान से जोड़िए उनके बच्पन से जोड़िए उनके आसपास के लोगों से जोड़िए और इस तरह उन्हें हसाते रहिए पढ़ाते रहिए येकि मेरा उत्देश आपको सेलेक्सन दिलाना है मेरा उत्देश आपको सरकारी नौकरी के पहुचाने वाले उस मंजिल तक लेकर चलना है लेकिन आप अगर साथ देंगे यकीने आप उसमें जरूर शफल होंगे बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का लगातार साथ देने के लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ ये वीडियो फेस्बूक पे जिलेनी भी दुर्गेश यूटूब पर दोनों पर निसुल चल लई थी और इस्टड़ी भी दुर्गेश सर एक और चैनल है बाकी क्लासेज आपको इस्टड़ी भी दुर्गेश सर पर मिलेंगी इसलिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाग रखेगा इसका उत्तर तो आपको भी पता ही है बहुत बहुत धन्यवादा सभी का ठीक है चलिए अच्छी तरह से मेहनत से पढ़ रहे हैं और इतनी रात गए आप हमारे शाथ लाइब हैं मुझे भी इस बात सी खुशी है बहुत बहुत धन्यवाद अब चलते हैं बाइबाए और आप अपने माता पिताग अपने परिवार को उम्मीदे है इसलिए मेहनत करना कभी मत छो ऑपको इस रेष्ब में भीजेता बनना है कि इस रेष्ब में कि आलवागी करना अंच्छा लगा काफी संख्या रही आपकी, बहुत अच्छा लगा मुझे, जै हिंद, जै भारत, बंदे मात्रम, और इश्वर करें जल्दी से आप लोग अपने विद्यालों को जाएं, आपकी परिच्छा में कोई भी प्रिश्ण कलत नहोंने पाएं, आप बहतर करते रहें, बाइ-बाइ, सम्नम जी बहुत बहुत धन्यवाद अब सभी का, सभी साथियों का धन्यवाद मैं नाम नहीं ले पाता, वेकि आपको सेलेक्शन लेना है, चैनी थोना है, बाइ-बाइ, अब हम चलते हैं, अच्छा साथ दिया आप लोगोंने,